सिवान में खेट की तरफ गई थी महिला गाउं के ही चार यूंकों ने गैंक बना कर गलत काम जैसी वारदात को दिया अंजाम नमस्कार मैं हूँ सलूनी शिवा और एवन नीज में आपका स्वागत है बिहार के सिवान जिले से एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां एक मन गुद्धी महिला के साथ चार लोगों ने गलत काम जैसे घटना को अंजाम दिया इस घटना के बाद से गाउंवालों में आक्रोश है वहीं पुलिस ने सूचना मिलते ही मनिला थाने में FIR गर्च करवा दिया है मिली जानकारी के अनुसार एक मन गुद्धी महिला से गलत काम का मामला सामने आया है कुल चार आरोपियों ने इस वारदात को अंजाम दिया है मामला जिले के हसनपूरा थाना चेत्र का है घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि जिले के एम नगर हसनपूरा थाना चेत्रमीक मन्द बुद्धी महिला जिसके उम्र 38 वर्ष है वा दोपहर में खेत की तरफ गही थी कभी गाउ के ही चार मन्चलों ने पहले उसके साथ छेड़ चार शुरू की फिर उसे जबरन उठा कर पास कही बास के घाने जंगल में ले गए और चारों ने गलत काम जैसे घटना को अंजाम दिया घटना के बाद गाउवालों द्वारा पिडिता को सिवान के महिला थाना लेकर जाया गया जहां मामला दर्श कराये गया है वहीं चारों आरोपियों एम नगर हसनपूरा थाना छेत्र के ही हैं जिसमें से तीन एक ही गाउं के हैं और चौथा बगल की गाउं का है घटना के समवंध में सिवान के महिला थाना की पुलिस अर्चना कुमारी ने बताया कि महिला जहन से माजूर है उसके साथ एमेच नगर हसनपूरा में चार लोगों ने गलत काम किया है नडिकल चेक अप कराय जा चुका है मामला दर्चकर आगे की कारवाई की जा रही है इसी घटना सामने आने के बाद छेत्र में संसनी फैल गया है इस तरह की घटना के बाद गाओं वाले काफी गुस्षे में हैं और गाओं में तनाव की स्थिती पैदा हो गई है गाओं के ही सारे आरोपी है और फिलिस वालों को चाहिए कि जल से जल इन लोगों पर कारवाई करें बहरहाल इस खबर पर अब आपकी क्या रहे है कॉमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और अगर अभी तक आपनी हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल सब्सक्राइब नहीं किया है